खुब सूरह सा एक पल किस्सा बन जाता है। जाने कब कौन जिन्दगी का हिस्सा बन जाता है। कुछ लोग जिन्दगी में मिलते है ऐसे जिन से कभी न तूटने वाला रिष्टा बन जाता है। आज हम जानेंगे कि किन कारणों की वज़ा से लोग हमको या फिर आपको पसंद नहीं करते आज हम आपको बताएंगे कि ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिन से कोई बात करना नहीं चाहता जो किसी को अच्छे नहीं लगते तो उन लोगों को दिमाग में बहुत सवाल आते हैं कि कोई प्यार क्यों नहीं करता लेकिन कभी वो अपनी कमिया नहीं देखते हैं इसलिए ऐसा होता है जब आपके साथ ऐसा कुछ हो कि कोई आपसे बात नहीं कर रहा है तो सबसे पहले अपने आपको देखे और समझे कि अब क्या किया जाना चाहिए जिसकी वजह से लोग हमें बात करना पसंद नहीं कर रहे है उसमें सबसे पहला है हमेशा चुगली करते रहना चुगली करने वाले लोग किसी को भी अच्छे नहीं लगते कोई भी ऐसे लोगों से बात करना पसंद नहीं करता है जो लोग बस दूसरों की बुरा ही करना जानते है और एक दूसरे की बात एक दूसरे से कहते है पहले किसी की बात सुनी फिर दूसरों को बता दी दूसरे की तीसरे को बता दी ऐसे लोगों पर कोई बरोसा नहीं करता है बात उनके साथ सेयर करता है सब लोग ऐसे लोगों से दूर ही रहना पसंद करते है अगला है अपनी गल्ती कभी न मानना गल्ती बला किसी से भी हो जाती है कोई भी इंसान ऐसा नहीं होता कि जिससे गल्ती हुई ही ना हो लेकिन कुछ लोग होते हैं जो अपनी गलतिया मानने को तयार ही नहीं बस बहस में ही पढ़ जाते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो गलती करके भी गलती का स्विकार कर लेते हैं वो सबको पसंद आते हैं लेकिन जो गलती नहीं मानते हैं वो किसी को भी अच्छे नहीं लगते हैं अगला है सफाई से नहीं रहते हैं बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बहुत गंदे तरीके से रहते हैं एक बार को आपसे लोग आपकी रहने की तरीके से और आप कितने स्वच्छ हैं, उनसे ही पसंद करते हैं, आप कितने अच्छे कपले पहनते हैं, घंदे कपले पहनने वाले किसको पसंद आएंगे, आपके उपर से बदबु आती हो, तो भी कोई आपके पास नहीं बैठेगा तो दोस्तो स्वच्छ रहें, स्वच्छ रहकर प्रदान मंत्री जी के अभ्यान में भी साथ दे दीजिए, अगला है, कभी किसी और की बात नहीं सुनना, सबसे पहले आपको इस चीज़ पर ध्यान देना होगा, कि कोई आपसे बात करना चाह रहा है, तो उससे बात करें, उसकी बात सुने, क्योंकि हो सकता है, उस इंसान कोई परेशानी में हो, या तो फिर आपके फाइदे की बात हो, या यह भी हो सकता है, कि उसे आपके बारे में या आपके काम के बारे में कुछ बताना हो, तो आपको सबसे पहले इस चीज़ को सुनना होगा, अगर आप किस को सुनेंगे तो आपको अच्छे लगेंगे और वे भी आपको पसंद करने लगेंगे अगला है अपने में व्यस्त रहना जब भी कोई आपसे बात करता है तो आप अपने काम में ही लगे रहते हैं और उसकी बात पर ध्यान ही नहीं देते तो यह चीज भी लोगों को इसे तो बरे पड़े है दोस्तों दुनिया में आज पास कहीं भी देख लो ऐसे महता दिखाने वाले तो दीखी जाएंगे। करके महान बनने की कोशिष करेंगे तो लोग आप पर ध्यानी नहीं देखे पसंद करना तो बात की बात है अगला है इमानदार नहीं होना अगर आप एक इमानदार और अच्छे इंसान हैं तो हर कोई आपके उपर भरोसा करेगा आपसे बात करेगा, आपके पास इमानदारी नहीं है, आप हल चीज में बेमानी ही करते हैं, तो लोग आपको पसंद नहीं करेंगे अगला है अपने स्वार्ट के लिए ही बात करना ऐसे लोग जो बस सबसे अपने मतलब के ही बात रखते हैं ऐसे लोग किसी को पसंद नहीं आते और अपना उल्लू सिधा करते हैं बस जब आप लोगों से बस अपने स्वार्ट के लिए ही बात करते हैं तो नहीं, कोई आपका स्वाट पुरा करेगा, और नहीं आपकी बात सुनेगा, अगला और आखरी है, हमेशा negative thinking वाले, आप हर चीज को नकारात्मक ही सोते हैं, जब भी कोई आपसे कुछ बात करता है, कोई कुछ बताता है, तो आप उस चीज को negatively ले लेते हैं, हर चीज के ब बात करने आता है, तो आप negative ही बोलते है, negative ही thinking आपकी रहती है, तो आपको कोई पसंद नहीं करेगा, तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे कारण, जिसकी वज़ा से लोग आपको पसंद नहीं करते हैं, दोस्तों मुझे comment करके ये भी बताए, कि आपके साथ क्या ऐसी कोई गटन कर दोस्तों मुझे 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 कर दोस्तों मुझे